हेलो एवरीवन तो कैसे हैं आप सभी? तो कल की क्लास के अंदर हमने जानी थी पंजाब कुजीन की जो हिस्ट्री तो आज हम जानेंगे डिफरेंट स्टाइल ऑफ कुकिंग जो पंजाब कुजीन के अंदर यूज़ करे जाते हैं कुक करने के लिए अलग अलग डिशेस बनाने के लिए। तो पंजाब कुजीन के अंदर सबसे मेन पार्ट जो है, इसके अंदर होती है तंदूर, जो जिसको बोलते हैं क्ले पोट। तो तंदूर के अंदर जो है तंदूरी काफ़ी डिशेज़ हैं। पंजाब की जो कुजीन है वो सबसे ज़्यादा फेमस इसलिए है क्योंकि उसके अंदर जो तंदूर का जो एक फ्लेवर होता है और तंदूर का जो एक अलग ही स्वाद होता है हर डिश के अंदर। और बहुत सारी जो डिशेस हैं, जो आपका ये लगा लीजिए टिक्का हो गया और आपका तंदूरी रोटी हो गई और बहुत सारे आपके कुलचे हो गए, स्टफ़ पराठा हो गया, वो सभी चीज़ आपका तंदूर के अंदर कुक किया जाता है। तो जो तंदूर एक ऐसा कुकिंग फॉर्म है जो कि पंजाब कुजीन में आपको हमेशा देखने को मिलेगा और इसका एक अलग ही बहुत ही अच्छा स्वाद होता है। और दूसरा इसके अंदर हमारे पास है फ्राई। जो पंजाब कुजीन है उसके अंदर जो आप खाना खाते हैं वो आपने हमेशा देखा होगा एक बहुत ही रिच कल्चर होता है। इसके अंदर बहुत सारा ऑयल होता है, बहुत सारा घी होता है, बहुत सारा आपका इसके अंदर बटर होता है। तो अलग अलग तरीके से इसके अंदर इसको यूज़ किया जाता है। फ्राई के अंदर आपकी पूड़ी बनाई जाती है, कचौड़ी बनाई जाती है, समोसा, पंजाबी समोसा बनाया जाता है। वैसे तो समोसा जो पाए होती है वो ओरिजिनेट आपकी है मिडल ईस्ट से, लेकिन वो घूमती घूमती आपके मिडल ईस्ट से आपकी लाहौर साइड गई, लाहौर से फिर आपका वो पंजाब कुजीन के अंदर ऐड ऑन हो गई। तो वो जो पंजाबी समोसा होता है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है आपका पंजाब कुजीन के अंदर। फिर है आपका सेकना। तो वीट फ्लावर जो है, हम जो गेहूँ यूज़ करते हैं इसके अंदर पंजाब कुजीन के अंदर, तो उसकी आप डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज़ आप देखेंगे उसके अंदर। तो उसके आप पंजाब कुजीन के अंदर आप देखेंगे गेहूँ के आटे का चीला बनाया जाता है, रोटी बनाई जाती है, पराठे बनाए जाते हैं। तो इन सबको बनाया जाता है सेकना, यानी बेकिंग बोला जाता है, बट यहाँ पे बेकिंग थोड़ा डिफरेंट वे में है। यहाँ पर एक इंडियन बेकिंग इसे बोलेंगे, तवे को यूज़ करते हैं, एक फ्लैट एक आयरन शीट होती है या फिर आप उसे हम यहाँ पर बोलते हैं तवा, राइट, उसके ऊपर इसको सेका जाता है। तो ये होती है बेकिंग, यानी कि सेकना, जो पराठों को सेकना। और तीसरा या चौथा जो आपका इसके अंदर कुकिंग स्टाइल आता है पंजाब कुजीन के अंदर, वो आता है आपका भूनना, यानी कि रोस्ट करना। डिफरेंट टाइप के अलग अलग आपके इसके अंदर रोस्ट करते हैं आप। ज़रूरी नहीं है कि आप तंदूर के अंदर ही रोस्ट करते हैं, इसके अंदर एक वो एक आपका एक बारबेक्यू जिसे आप कहें, बारबेक्यू टाइप की भी एक इसके अंदर फॉर्म होता है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट डिशेज़ बनाई जाती हैं। जो टिक्कास बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, कबाब बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, क्योंकि पंजाब कुजीन में वेज और नॉन वेज दोनों ही।